इतिहास की दिल्चस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें लिव हिस्ट्री इंडिया मुंबए के आधुनिक शहर के भीतर छिपी है एक ऐसी प्रथा जहां दिवाली के दौरान बच्चे मिट्टी के किले बनाते हैं ये किले बनाए जाते हैं छत्रपती शिवाजी महराज के सम्मान में भारत में महाराष्ट एक ऐसा राज्य है जहां सबसे ज्यादा किले है किसी समय महाराष्ट इन्ही किलों के वज़े से सेना का गड़ हुआ करता था लेकिन मौसम की मार की वज़े से ये किले जरजर अवस्था में पहुँच चुके है हाला कि सत्ता और शक्ती की प्रतीग के रूप में ये आज भी मौजूद है जहां महाराश्ट का लोहगड किला जो ट्रेकर्स की पसंदीदा जगह है वहीं महाबलेश्वर में छत्रपती शिवाजी महाराज का प्रसिद्ध किला प्रताबगड एक अलग ही पहचान रखता है मुरुड में स्थित जनजीरा का अभेद्ध किला हर तरफ मन्थन सागर से घिरा हुआ है और सिंधु दुर्ग किला महाराश्ट के तटिय वैभव को बढ़ाता है इन किलों ने ना सिर्फ पहाडियों और समुद्रों को आलंकृत किया बलकि शहरों का भी निर्मान किया है जैसे पुर्टगाली बासेन के भीतर एक यूरोपिय शहर था या मुंबई के साइन इलाके में सित अंग्रेजों का पुराना किला जिस पर उस इलाके का नाम पड़ा महाराश्ट के कई किले उसकी शक्ती, वैभव और बौधिक विरासत की गाथा सुनाते है ये किले महाराश्ट के इतिहास के आईने है जिन्हें संजोने की जरूरत है इन किलों के प्रती, प्रेम और सम्मान दर्शाने के लिए हर साल दिवाली के मौके पर महाराश्ट में छोटे बच्चे मिट्टी के किले बनाते है माना जाता है कि छत्रपती शिवाजी महराज बच्पन में अपने दोस्तों के साथ मिट्टी के किले और युध्ध के दुरुष्य बनाते थे ऐसा कहा जाता है कि चत्रपती शिवाजी महाराज के समय जब वो छोटे थे तो वो अपने सारे मित्रों के साथ मिलकर मट्टी से किले बनाते थे और इस चीज को याद रखने के लिए दिवाली में महाराष्ट्र में किले बनाने की एक बहुत की इंट्रेस्टिंग ऐसी परंपरा शुरू हुई महाराष्ट में देखेंगे हम तो करीबं 350 के उपर किले हमें पाय जाते हैं और वह अलग-अलग खिस्म के लिए जैसे पानी के बीचओ-बीच कुछ किले है तो कुछ किले एकदम से पहाड के उपर हमें देखने मिलते हैं इन किलो की रक्षा करने के लिए जो शिवाजी महराज के सिपाई होते थे उन्होंने अपने जान की बाजी तक लगा दी है और ये किलो का जो महत्व है ये चतरपती शिवाजी महराज को पता था और इसलिए हमें महाराश्ट्र में कई जगाहों और उनका को समझ कर उनका भी श्वाजी महाराज ने उनको रेनोवेट किया और एकदम से के हिसाब से युनीक है और अगर हम इन सब को देखेंगे तो जो फोटिफिकेशन वाल रहती है या जो उसके बुरुज या बैस्टियन्स होते हैं उनके अंदर का जो सिटैडल रहता है जिसे बाले किला मराथी में बताया जाता है ये सारी चीजे ये बच्चों को सीखने के यहाँ पर मिलती है वक्त और जीवन शैली बदलने के साथ ही मिट्टी के किले बनाने की परमपरा भी धीरे-धीरे खत्म होती जा रही है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि एक खूबसूरत परमपरा भुला दी जा रही हो वक्त के साथ साथ हमारे जीवन में परमपरा भी बदले रूप में सांस ले रही है खिले कर्स उन लोगों में से हैं जो मिट्टी के खिले बनाने की परमपरा को जंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं यह प्रथा 400 साल पुरानी है और अभी यह लुप्त हो रही है लुप्त होने का कारण भी हम लोग है क्यूंकि इतनी सारे बिल्डिंगे बन रही है कि बच्चों को खुले मैदान ही नहीं मिल रहे है बच्चों के हाथ में कभी मिट्टी ही नहीं लग रही है और यह एक ऐसा ट्रेडिशन है एक ऐसी प्रता है कि दिवाली के टाइम पे सारे बच्चे इकठा होते हैं और ये मिट्टी के किल्ले बनाते हैं ये किल्ले बनाते समय उनको इतना सोचना पड़ता है कि कहां पे दर्वाजा होगा कहां से अपने घोड़े अंदर जाएंगे तो इसके वज़े से जो हम हमेशा एक वर्ड यूज करते हैं स्ट्राटेजी आज कल तो वो स्ट्राटेजी कैसे बनानी है टाइम मैनेजमेंट क्योंकि ये एक किल्ला बनाने के लिए भी उनको आठ से नौ घंटे लगते हैं तो मैंने एक दिन ऐसा सोचा कि क्यों ना हम एक कॉम्पेटिशन का आयोजित करें क्योंकि आज के बच्चे कॉम्पेटिशन ज्यादा समझते हैं जो उनके हर एक फील्ड में हैं तो क्यों ना इस ट्रेडिशन में भी हमें कॉम्पेटिशन का स्वरूप लाए तो 2014 से मैंने किल्ले कर्स करके एक संस्ता का स्तापना किया जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि स्कूल के सारे बच्चे को इन्वाइट करते हैं और उनको जो भी मटेरियल लगता है ये किल्ले बनाने के लिए वो हम उनको दे देते हैं एक ग्राउन पर बुला लेते हैं और उनको बराबर आठ घंटे दिये जाते हैं ये किल्ले साकार करने के लिए अभी होत जब सुबह बच्चे आते हैं तो एक पेपर पे पहले हम उनको जो किल्ला वो बनाने वाले हैं उसका ड्रॉइंग पहले उनसे बनवा लेते हैं और फिर उसका एक्जिक्यूशन चालू होता है मिट्टी के ग्राउंड यह आज एक सबसे बड़ा चालेंज है जो हर शहर का प् है क्योंकि हर एक का प्रॉब्लम यह होता है कि मिट्टी लगेगी हमारा ग्राउंड खराब हो जाएगा तो इसलिए बहुत बार यह सबसे बड़ा चैलेंज हो जाता है मुझे कि आठ घंटे में बच्चों को मिट्टी कहा पेदू इस पे हमने आप बोल सकते हैं विजय प् अक्टिविटी इसके बाद यह होता है कि बच्चे एक लीस्ट इतिहास के बारे में और किलो के बारे में सोचना चालू कर देते हैं किताबे खोलते हैं अपने प्यारे गूगल पे चले जाते हैं बहुत सारे चित्रग डाउनलोड करते हैं और बहुत सारी चीजे पढ़ते और हम यहीं चाहते हैं कि बच्चे अपना इतिहास जाने क्योंकि एक इतिहासी ऐसी चीज है जो बच्चों को बहुत सारी चीजें सिखा सकती है पर जब हम इनको कभी-कभी किलों पे भी लेके जाते हैं और वहां का आर्खिटेक्चर उनको समझाते हैं तब उनको पता चलता है कि 400-500 साल या 1000 साल पहले जितने भी महराज हुए जितने भी बड़े-बड़े योद्धा हुए वह अपनी युद्धनीती अपने ये खिले कैसे बनाते थे वह तब ना इंजिनियर्स थे ना आर्किटेक्स थे तो यह सब कैसे होता था और जब इन अजूबों के बारे मे है उसका महत्व का पता चलता है और यही हमने आज तक एचीव किया है इसके वज़े से बच्चे अभी इतियास में रूची लेना चालू कर दिये हैं क्योंकि एक कॉंपिटिशन होता है तो बच्चों उस कॉंपिटिशन के स्पिरिट में बहुत अच्छी-ची चीजे ढू होता है जिसको हम इंग्लिश में वाच्टावर कहते हैं ऐसे साब चीजे का घ्यान लेके वो यहां पर ग्राउंड पर एकठा होते हैं और यह चोटे-चोटे मॉडल्स बनाते हैं धारत का एक ट्रेडिशन है एक कल्चर है जिसको हमें आगे लेके जाना है जिसके जरीये से I feel यह एक creative way है कि बच्चों को हम सिर्फ lectures या text books पढ़ने के लिए ना दे history की because इसी लिए उन्हें history कभी-कभी boring लगता है So यह creative format है and I feel it will work wonders जब हम परंपराओं को जीवित रखने की बात करते हैं तो कुछ ऐसे भी परंपराएं हैं जिन्हें हमारी अगली PD के लिए जानना जरूरी है जैसे लाठी-काठी या दान-पट्टा आज हम आत्मरक्षा के लिए युवाओं को कराटे, जूडों और किक बॉक्सिंग जैसी चीज़े सिखाते हैं लेकिन आत्मरक्षा की हमारी पुरानी परंपराओं को हम भूलते जा रहे हैं जिन्हें अगली PD को जानना चाहिए जूडों को सचिन टेंडूल कर स्टेडियम में सिखाता हूं और उसके साथ ही मैं चाहता हूं कि यह बच्चो लोग सीखे हम सब बच्चो लोग मोबाइल और इसमें खेल रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि यह जो शुवाजी महाराच की जिसे दान-पट्टा तलवारबाजी बहुत से इसमें वेपन से तो मैं बच्चो लोग को सिखा दा हूं और मैं चाहता हूं कि हर बच्चा सीखे यह ऐसा तो यह अपनी परंपरा है अपनी भारतिय परंपरा है महाराच की परंपरा है जो शुवाजी महाराच की जमने से थी और मैं चाहता हूं कि यह बच्चो जैसे लोग लुप्त होती परंपराओं को पुनरजीवित करने के प्रयास में लगे हुए हैं, वहीं ये हमारा भी फर्ज बनता है कि हम युवाओं को इस कला और अपनी संस्कृति के बारे में जागरुप बनाएं, जिसकी बुनियाद पर हमारा अस्तित्व बना है। कर दो जाएं, जिसकी बना है।